नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है कई बार मोधी सरकार के लिए संकट मोचन बनने वाले शरत पवार ने वीजेपी पर निशाना साधा है शरत पवार के मताबिक मद्दाताओं को हलके में नहीं लेना चाहिए क्योंकि इंड्रागांधी और अटल विहारी वाजपाई जैसे दीगज नेता भी चुनाओ हार चुके हैं बीजेपी पर निशाना साधते हुए एंसीपी अध्यक्ष ने कहा कि नेताओं को मद्दाताओं का महत्व ना समझने की भूल नहीं करने चाहिए क्योंकि इंड्रागांधी और अटल विहारी वाजपाई जैसे शक्तिशाली नेताओं को भी चुनाओ में हार का सामना करना पड़ा था दरसल महारास्ट्र के पूर्व मुख्य मंत्री दिवेंद्र फड़नवीस के पिछले साल के विधान सभा चुनाओं के दोरान मी पुनहा येन यानी मैं दोबारा आऊंगा के नारे की आलोशना करते हुए पवार ने कहा कि मद्दाताओं ने सोचा कि इस रुख में अहंकार की बुआ रही है और महसूस किया कि इन्हें सभख सिखाना चाहिए पूर्व केंद्रिय मंत्री ने शिव सेना नेता और पार्टी के मुखपद्र सामन के कारेकारी संपादक की तरफ से लिए गए एक इंटर्व्यू में ये बाते कहीं हैं आपको बता दे पवार के मुताबिक महरास्ट्र में सरकार का बदलना कोई हादसा नहीं है महरास्ट्र की जनता ने लोग सभाचुनावों में बिजेपी को वोट दिया लेकिन विधान सभा में उनका मूड बदल गया और वो हमारे पक्ष में आ गए पवार के मुताबिक कई राज्यों के विधान सभा चुनावों में बिजेपी का प्रदर्शन काफी खराब रहा है वहीं इसके अलावा लॉग डाउन पर सीम उद्व ठाकरे से मतभेद के सवाल पर उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है पूरे लॉग डाउन के दौरान वो सीम के संपर्क में रहे और अभी भी उनकी अच्छी बाचीत होती है इस खबर में फिलहाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ